Hello everyone, welcome back. मैं ज्योति शर्मा एक और नए टॉपिक के साथ, और आज का हमारा टॉपिक है john keats की पोएम ode to autumn. तो सबसे पहले हम जानेंगे ऑटम के बारे में। ओके, ऑटम जो है one of the four temperate seasons में से एक है। जैसा कि समर आता है, हाँ, विंटर आता है, वैसे ही ऑटम आता है। तो ऐसा माना जाता है कि समर और विंटर के बीच में ऑटम का मौसम रहता है। ऑटम एक्चुअली कैसे पहचाना जाता है कि उस समय पे पेड़ों के पत्ते जो हैं वो गिरने लगते हैं, ठीक है, और ग्रेजुअली आप ये जानें कि टेम्परेचर जो है ना वो डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाता है। यानी समर में क्या है, टेम्परेचर हाई रहता है, हाँ, और यहाँ से धीरे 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 डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाता है और यहाँ पे टेम्परेचर लो हो जाता है। तो ये जो बीच की जो कंडीशन है ना, ये होती है ऑटम की। इसके अंदर पोइट्री के अगर नज़रिए से देखा जाए तो ऑटम को ज़्यादातर पोइट यूज़ करते हैं एज अ मेलंकली सिंबल, मतलब मेलंकली के लिए यूज़ किया जाता है इसको, सैडनेस के लिए यूज़ किया जाता है ऑटम को। यानी जब किसी का मूड दिखाया जाता है ना उदास, हाँ, तो ऑटम का सिंबल लिया जाता है। लेकिन john keats ने क्या किया है यहाँ पे, john keats कहते हैं कि ऑटम का भी अपना एक अलग ही मज़ा है, एक अपना अलग ही म्यूज़िक है, ऑटम की भी अपनी एक अलग ब्यूटी है, और वो ब्यूटी यहाँ पे वो हमें बता रहे हैं किस तरह से। देखिए एक बार है ना, आप जैसे थोड़ा सा ये जान लेते हैं ना इंट्रोडक्शन, तो आपको अच्छे से चीज़ समझ में आ जाती है। तो देखो आप एक बार पहले इसको समझ लीजिए कि थ्री स्टेंजाज की ये पोएम है, है ना, थोड़ा सा ध्यान देना है बस, फिर उसके बाद में आपको पोइट्री जो है बहुत इजी और बहुत इंटरेस्टिंग लगेगी। आप हर एक पोएम के अंदर पहले इंट्रोडक्शन को अच्छे से देखा करिए, उसके बाद में आपको लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन जो है उसमें और भी मज़ा आएगा। देखिए तीन स्टेंजाज हैं इस वाली पोएम में हमारे पास, stanza number first, second and three, third. Okay, first जो है उसमें ऑटम की ब्यूटी डिस्क्राइब की गई है कि ऑटम की अपनी एक ब्यूटी होती है। ओके, फिर उसके बाद में सेकंड स्टेंजा में ऑटम को पर्सोनिफाई किया है, यानी ऑटम को ना हार्वेस्टर बताया है, रियपर बताया है, ग्लीनर बताया है, साइडर प्रेसर बताया है। वो हम आपको लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन करेंगे, तब साथ के साथ बताते जाएँगे। और जो थर्ड स्टेंजा है उसके अंदर वेरियस साउंड जो है उनकी बात की है कि ऑटम में ना आपको वेरियस साउंड सुनने को मिलते हैं जो उन, जिसकी अपनी एक अलग ही मतलब कहते हैं कि चार्म है उस म्यूज़िक का। तो चलिए हम देखते हैं लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन के साथ कि किस तरह से डिस्क्राइब किया है john keats ने ऑटम को। Very first line, season of mists and mellow fruitfulness, close bosom friend of the maturing sun. अब देखिए यहाँ ना आप ध्यान दीजिए और वीडियो पर लास्ट तक पूरी कंसंट्रेशन के साथ रहिए, क्योंकि एक एक शब्द एक एक लाइन जो है ना आपके बहुत सारे क्वेश्चंस को क्लियर करेगी। यहाँ आपसे पूछा जा सकता है कि कौन से सीज़न की बात हुई है, जिसे मेलो फ्रूटफुलनेस बताया है या मिस्ट का सीज़न बताया है या क्लोज बूजम फ्रेंड बताया है, किसको किसका क्लोज बूजम फ्रेंड बताया है, मीन्स इस तरह से रिलेट करके क्वेश्चन एग्जामिनर कैसे भी पूछ सकता है। बस आप ध्यान से सुनेंगे ना तो आपको सारे क्वेश्चन जो है अपने आप क्लियर होते चले जाएंगे। देखिए season of mist and mellow fruitfulness, ये जो सीज़न है ना ऑटम का, ये थोड़ा सा कैसा है, मिस्ट। मिस्ट का मतलब होता है धुंध जैसा, यानी देखिए साथ के साथ आपके सामने वर्ड मीनिंग भी है, आप देख सकते हैं ध्यान से कि जो फाइन वाटर ड्रॉपलेट्स होती है ना एयर के अंदर, ऐसे धुंध जैसी, कोहरा, हल-, कुहासा सा, इस तरीके का मौसम होता है ये। और आप है ना पर्टिकुलरली इस वाले मौसम को कहाँ से रिलेट करेंगे, आप john keats के एरिया से रिलेट करेंगे, हमारे इंडिया से नहीं, john keats के एरिया से, यानी इंग्लैंड साइड से आप इसे रिलेट करेंगे। तो वहाँ जो ये सीज़न है कौन सा, ऑटम, ये मिस्ट का सीज़न है। उस समय थोड़ा कुहासा रहता है। मेलो फ्रूटफुलनेस, मेलो का मतलब होता है सॉफ्ट, स्मूथ एंड प्लीजेंट, हम्म, बहुत ही कैसे मेलो यानी सॉफ्ट सॉफ्ट फ्रूट्स जो हैं वो आने लगते हैं। Close bosom friend of the maturing sun, और ये जो सीज़न है वो किसका बूजम फ्रेंड है, मैच्योरिंग सन का, यानी सन जो है अभी भी अच्छे से चमकता है। यानी अब धीरे धीरे क्या आएगी, इसके बाद ऑटम के बाद ठंड आएगी, और ठंड के अंदर क्या होगा, सन जो है वो देखने को भी नहीं मिलेगा। अभी तो सन जो है वो मैच्योर है, यानी मैच्योरिंग सन का ये बूजम फ्रेंड है, और ये आपस में मिलकर क्या कर रहे हैं, फ्रूट्स को पकाने का काम कर रहे हैं। ये आपको नेक्स्ट टू लाइन में देखने को मिलेगा। तो चलिए नेक्स्ट टू लाइन्स पे चलते हैं, लेकिन पोएटिक डिवाइस देखेंगे पहले हम। देखिए पर्सोनिफिकेशन है यहाँ पर, क्योंकि फ्रेंडशिप की बात की है, क्लोज बूजम फ्रेंड है ना, क्लोज बूजम फ्रेंड है, फ्रेंडशिप की बात हुई है, और फ्रेंडशिप की बात किन के बीच में हुई है, ऑटम और सन के बीच में। और ऑटम और सन क्या है, नॉन लिविंग है। और पर्सोनिफिकेशन होता क्या है, जब नॉन लिविंग में लिविंग वाली क्वालिटी दिखाई जाती है, दैट इज कॉल्ड पर्सोनिफिकेशन, यानी मानवीकरण अलंकार। तो यहाँ आ गया पर्सोनिफिकेशन। एलिट्रेशन है, इसे बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं कि जब कॉन्सोनेंट साउंड का रिपीटेशन होता है तो वो हो जाता है एलिट्रेशन, यानी अनुप्रास अलंकार। चलिए नेक्स्ट टू लाइन पे चलते हैं हम। कंस्पायरिंग, अब ये जो वर्ड है ना कंस्पायरिंग, इसका मतलब तो वैसे होता है षड्यंत्र रचना, ठीक है, लेकिन यहाँ पर क्या है, कोलैबोरेशन है एक तरह से, आपस में मिलकर काम करने से है। Conspiring with him, him means sun, how to laud and bless, कि ये जो ऑटम है इसके अंदर क्या होता है, सूरज जो है वो इस ऋतु के साथ मिलकर और क्या करता है, फलों को लॉर्ड कर देता है, ब्लेस कर देता है, यानी उनके अंदर स्वीटनेस भर देता है, उनको रस से भर देता है, उन्हें पका देता है। विद फ्रूट द वाइन्स, यानी जैसे देखो वाइन्स होती है ना, लताएं इस तरीके से भर जाती हैं। Round the thatched eave run, thatched eave का मतलब होता है जैसे कच्ची छत होती है, जैसे छप्पर होता है, इस तरह से बनी हुई जो छत होती है ना घास फूस की, उसे कहते हैं थैच ईव। ओके, यानी जैसे कि छप्पर के ऊपर कोई बेल चढ़ी हुई है और उसके ऊपर बहुत सारे फल जो है वो भर गए हैं। वो कब भरते हैं? ऑटम के सीज़न में। हाँ, स्पेशली ऑटम के सीज़न के अंदर ही। कहाँ का यहाँ पे बात हो रही है? यहाँ पे बात इंडिया की नहीं हो रही है, यहाँ पे बात कहाँ की हो रही है? john keats के एरिया की हो रही है कि वहाँ क्या होता है, सीज़न जो है ऑटम का वो मिस्ट का कहलाता है, मेलो फ्रूटफुलनेस का कहलाता है। सूरज इस ऑटम के साथ फ्रेंडशिप निभाता है और क्या करता है, फलों से लाद देता है लताओं को, यानी जो पेड़ है वो फलों से लद जाते हैं। ओके, पोइटिक डिवाइस देखिए, पर्सोनिफिकेशन अगेन, क्योंकि देखिए ऑटम और जो सन है उनके बीच में पर्सोनिफिकेशन दिखाया गया है, ये कंस्पायरिंग कर रहे हैं, षड्यंत्र रच रहे हैं। अब षड्यंत्र रचने का काम जो है आप समझ ही गए ह्यूमन बीइंग का होता है। हाँ, तो here is personification. Metaphor, how the use of conspiring जो वर्ड है ना, ये मेटाफर भी है। मेटाफर कैसे है देखिए, क्योंकि ये क्या है, एक डेलिबरेट प्लान है, स्ट्रेटजी है between them, who autumn and sun, even though these concepts are not human attributes. Even मतलब मेटाफर इसलिए क्योंकि ह्यूमन एट्रीब्यूट्स भी ये नहीं माने जाते, मतलब एक आम इंसान जो होता है, एक नोबल मैन जो होता है, कंस्पायरिंग वो नहीं करेगा। तो हियर इज मेटाफर। इमेजरी है कि जैसे ही हम बात करते हैं with fruit the wine that round the thatched eave, मतलब इस तरीके से ना फ्रूट वाइन्स इनकी बात करते हैं तो हमारे सामने कुछ ऐसी इमेज आ जाती है जो आपको इमेज में देखने को मिल रही होगी कि जैसे लताएं जो हैं वो बिल्कुल फलों से भर गई और लद गई हैं। आगे देखिए बहुत प्यारा सीन जो है ना आपके दिमाग में आएगा अभी, जैसे जैसे आप इसे पढ़ते जाएंगे ना आपको लगेगा कि john keats ने इतना ज़्यादा मतलब विविडली इसका डिस्क्रिप्शन किया है, ऐसा लगेगा कि जैसे बिल्कुल सामने आप एकदम से, आ, ऐसी जगह पर जा बैठे हैं जहाँ पे फल फूल हरियाली है, बहुत प्यारा सा सीन आपकी आंखों के सामने है। देखिए next line, to bend with apples the moss cottage tree. ऐसा लग रहा है कि पेड़ जो है वो झुक गया है जिस पे एप्पल लगे हुए हैं। मूस्ड कॉटेज यानी जो कॉटेज बनी हुई है ना, जो झोपड़ी बनी हुई है जिनके सहारे ये पेड़ उगे हुए हैं, उन पे काई लगी हो रखी है क्योंकि बहुत ज़्यादा पेड़ है और वहाँ पर क्या है, सूरज की रोशनी अच्छे से पहुँच नहीं पाती तो काई लग जाती है। यानी कहने का मतलब ये है, कीट्स ये कह रहे हैं कि पेड़ जो हैं वो एप्पल से लद गए हैं और इतने लद गए हैं कि पेड़ झुक गए इस तरह से, क्योंकि जब फल लग जाता है तो डाली झुक जाती है। And fill all fruit with ripeness to the core. Core यानी गिरी, एकदम कोर तक पक गए हैं वो। कोर क्या होता है? The centre and the most important part of something, यानी बिल्कुल एकदम कोर तक, गहराई तक वो पक गए हैं।
देखिए poetic device, personification here, how the apple trees are personified as being able to bend. कि देखिए ये जो पेड़ है ना, ये बैंड हो सकता है, झुक सकता है, और झुकने की जो क्वालिटी है ह्यूमन बीइंग की क्वालिटी है, लिविंग बीइंग की क्वालिटी है। So here is personification and imagery तो आप लिख ही सकते हैं, john keats ने इसे लिखा है, इमेजिनेशन जो है वो तो एकदम फुल है, तो इमेजरी तो आप लिखेंगे ही लिखेंगे। ओके, चलिए next two lines. To swell the gourd and plump the hazel shell, कि गॉड जो है यानी पंपकिन कह सकते हैं आप, घिया कह सकते हैं, वो पक गया है, फूल गया है। स्वेल का मतलब सूजन आ जाना होता है वैसे तो, लेकिन यहाँ पकने से है, फूल जाने से है, उसमें गुदा भर गया है। And plump the hazel shell, और जो हेजल शेल है वो भी कैसे हो गई हैं, वो भी पक गई हैं विथ स्वीट कर्नल, उसके अंदर मीठी गिरी पक गई है। यानी जो हेजल के ऊपर जो छिलका होता है ना, मोटा मोटा नट जो होते हैं हेजल अखरोट, उनके ऊपर जो शेल है वो तो है ही, अंदर से वो कैसी हो गई है उसकी गिरी, उसकी जो कर्नल है, उसकी जो गिरी है वो कैसी हो गई है, मीठी हो गई है। यानी वेरी फर्स्ट जो स्टेंजा है हमारा, उसके अंदर ऑटम की ब्यूटी को डिस्क्राइब किया है कि ऑटम में क्या खूबसूरती है, ऑटम में क्या-क्या होता है। टू सेट बर्डिंग मोर, इसे आगे हम करेंगे एलोबरेट नेक्स्ट, अ, लाइन के साथ में, लेकिन पहले देख लेते हैं पोएटिक डिवाइस। देखिए इमेजरी है, क्योंकि ये जो लाइन है ना, गॉर्ड आता है, हेजल नट आते हैं, शेल्स, स्वीट कर्नल जो आता है, ये एक तरह से सेंसरी एक्सपीरियंस हमारे सामने लेके आता है। रीडर इमेजिन करने लगता है साइज को, शेप्स को, टेस्ट को, है ना, क्योंकि यहाँ स्वीट का जिक्र हुआ है, स्वेल यानी फूल जाना, गॉर्ड जो है वो फूल गया है, यानी पंपकिन समझ लीजिए, घिया समझ लीजिए, वो एकदम पक के तैयार हो गया है। ठीक है, चलिए आगे। हाँ जी, ये, इसके साथ रिलेट होगा ये, to set budding more and still more later flowers for the bees. और क्या हो रहा है कि जो बीज हैं यानी जो मधुमक्खियां हैं, वो भी क्या करने लगी हैं, फूलों पर बैठी हैं और वहाँ से क्या इकट्ठा कर रही हैं, हनी इकट्ठा कर रही हैं। Until they think warm days will never cease, और वो ऐसा सोच रही हैं कि ये गर्म दिन कभी ख़त्म नहीं होंगे। For summer has over brimmed their clammy cells, और उन्होंने क्या कर लिया है, अपने आप को बहुत ज़्यादा चिट-, चिड़पड़ा कर लिया है, यानी जैसे शहद चारों तरफ उनके चिपक गया है, पूरा एकदम स्टिकी स्टिकी सी हो गई हैं वो, चिपचिपाहट से भर गई हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा शहद इकट्ठा कर लिया है उन्होंने। अब उनको ऐसा लगता है कि जैसे ये समर जो है ख़त्म नहीं हो, यानी फुल टाइम, अब आगे विंटर आएगा, विंटर के अंदर वो ये नहीं कर पाएंगी, तो उन्होंने बहुत सारा शहद इकट्ठा कर लिया है। ठीक है, ये क्या है, ये ऑटम की ब्यूटी है, ऑटम के अंदर ये सब होता है। देखिए poetic device, here is metaphor, how कि summer has over brimmed their clammy cells, is a metaphor, क्योंकि ये कंपेयर कर रहा है ना अबेडेंस को।
अबेंडेंस क्या है? समर के अंदर बहुत ज़्यादा जैसे है ना शहद इकट्ठा किया जा सकता है, है ना, बहुत ज़्यादा हो जाता है। So here is metaphor. Next line देखिए, यहाँ से हमारा सेकेंड स्टेंजा स्टार्ट होता है और जो सेकेंड स्टेंजा है ना उसमें किया गया है ऑटम को पर्सोनिफाई। बताया था आपको, यहाँ पे ऑटम को पर्सोनिफाई किया है और पर्सोनिफाई किया है किस रूप में? एक किसान के रूप में। वो किसान कभी तो फसल काटने वाला बन जाता है, कभी उस फसल को इकट्ठा करने वाला बनता है, तो कभी वो साइडर प्रेसर भी बन जाता है, यानी जूस निकालने वाला। एप्पल की जिक्र किया है ना इन्होंने, एप्पल का, यानी एप्पल का रस निकालने वाला, ठीक है। तो उस तरीके से आप इसे इमेजिन करके चलेंगे कि यहाँ पे अब ऑटम क्या है, एक इंसान है जो कि किसान के रूप में है। देखो, who hath not seen thee oft amid thy store. Here is an archaic word like hath, so many words are there, thee, thy, ये सब आर्केइक वर्ड हैं। हैथ का मतलब हैज और हैव है। देखिए मेंशन किया हुआ है आपके लिए ताकि आपको प्रॉब्लम ना आए। देखिए कि किसने तुम्हें नहीं देखा है स्टोर के बीच में, इसका मतलब जो ऑटम है ना उसमें क्या होता है, फसल काट कर रख ली जाती है, यानी फसल की कटाई हो चुकी है, ठीक है, और अगर नहीं हुई है तो आधी हो चुकी है, आधी बच रही है, कुछ इस तरह का सा मौसम है ये। और जब फसल काट ली जाती है तो उसे स्टोर कर लिया जाता है। तो कह रहे हैं कि तुम्हें किसने नहीं देखा, तुम्हें हर किसी ने देखा है। किस चीज़ के बीच में? स्टोर के बीच में। यानी तुम्हें एक किसान के रूप में देखा जा सकता है, तुम्हें हर किसी ने देखा है। कहाँ? Sometimes whoever seeks abroad may find. कुछ लोग जो कि इन सब चीज़ों को नहीं जानते हैं, अब्रोड यानी अजनबी हैं, विदेशी हैं, जो इन चीज़ों को नहीं जानते हैं वो तुम्हें देख सकते हैं। कहाँ देख सकते हैं अब बताएँगे, क्योंकि मैंने आपको बताया कि ऑटम को यहाँ पे पर्सोनिफाई किया है एक किसान के रूप में जो यहाँ पर बैठा हुआ है। दी, हाँ यहाँ बैठा है, कैसे देखिए, thee sitting careless on a granary floor, thy hair soft lifted by the winnowing wind. वो बैठा है यहाँ पे, कहाँ पे? दी का मतलब वही कि आर्केइक वर्ड है, सिटिंग यानी बैठा है, केयरलेस यानी बिल्कुल एकदम लापरवाह होके। ग्रेनरी फ्लोर का मतलब होता है वो जगह जहाँ पर अनाज इकट्ठा किया जाता है, यानी ये वो किसान है जिसने अनाज को निकाल लिया, फसल अपनी काट ली और उसे स्टोर कर लिया है। वहाँ वो अब वो आराम से बैठा है क्योंकि उसका काम हो गया ना, थोड़ा निश्चिंत हो गया है, फसल कट के तैयार हो गई और उसने अनाज निकाल लिया। तो उसे किस रूप में देखा जा रहा है ऑटम को? एक ऐसे किसान के रूप में जिसने अपना अनाज निकाल लिया और स्टोर कर लिया और वो केयरलेसली बैठा है आराम से क्योंकि काम खत्म हो गया उसका। Thy hair, thy means your, it is an archaic word, your hair soft lifted by the winnowing wind. अब ये विनोइंग विंड क्या होती है?
देखिए ये ना एक प्रोसेस है, विनोइंग का मतलब होता है एक प्रोसेस है जिसमें अनाज को जब निकाला जाता है ना तो अनाज अलग होता चला जाता है और उसका जो बचा हुआ होता है ना, घास फूस जिसको बोलते हैं, भूसा बोलते हैं वैसे उसको, भूसा, वो अलग हो जाता है और अनाज अलग हो जाता है। तो ये प्रोसेस विनोइंग कहलाता है और उसके लिए हवा चलाई जाती है बहुत तेज़ तेज़, बड़े बड़े ना ऊंचे ऊंचे पंखे चलाए जाते हैं आजकल तो, और उससे क्या है अनाज को ऐसे झटकते रहते हैं, अनाज अलग गिरता है और वो जो भूसा है वो अलग होता चला जाता है। तो कह रहे हैं कि हम तुम्हें उस रूप में देख सकते हैं, ऑटम को बोल रहा है वो कि ऑटम तुम्हें हर किसी ने देखा है। पहला रूप तो कैसा दिखाया है, एक ऐसे किसान के रूप में दिखाया है जो केयरलेसली बैठा है, जिसने अपना अनाज निकाल लिया है और अब अपने अनाज को और भूसे को अलग कर रहा है वो, और उसके बाल जो है वो उड़ रहे हैं। क्लियर? देखिए पोएटिक डिवाइसेस और देख लीजिए। Personification, autumn is again personified as a figure with hair, है ना, मैंने आपको बोला एक ऐसे किसान के रूप में जिसके बाल उड़ रहे हैं जब वो विनोइंग कर रहा है, है ना, हवा चला के अपने अनाज को साफ कर रहा है। मेटाफर भी है यहाँ पर, क्योंकि देखो मेटाफर इसलिए क्योंकि विनोइंग विंड जो इन्होंने यूज़ किया है ना, ये यहाँ रिप्रेजेंट कर रहा है द पासिंग ऑफ टाइम और transition between summer and autumn, कि अब क्या होगा, अब ट्रांजिशन हो रहा है, समर से ऑटम की तरफ आए हैं, क्योंकि समर में फसल जो है वो पककर तैयार हुई है, ऑटम में उसे काटा गया है। इमेजरी, इमेजिनेशन आपके सामने आ ही गई है, जब ग्रेनरी फ्लोर पर वो बैठा है आपको लगेगा कि वहाँ पर बहुत सारा अनाज है, हेयर उसके उड़ रहे हैं, हवा चल रही है, तो इमेजिनेशन तो आपके सामने बनी रही है, तो इमेजरी आप लिखेंगे ही लिखेंगे। चलिए आगे चलते हैं। और उन्हें हाफ रिप्ड फरो साउंड्स एस्लीप, और एक ऐसे रूप में भी तुम्हें देखा जा रहा है कि आधा तो खेत काट लिया गया है, यानी आधी फसल तो काट ली गई है, फरो साउंड्स एस्लीप, और drowsed with the fume of poppies. और होता है ना कि काम करते करते किसान थक जाते हैं और थक कर वहीं अपने खेत में ही सो जाते हैं काम करते करते ही, है ना, उस तरीके से कि आधा तो उसने अपना खेत काट लिया लेकिन अभी आधा बाकी है और वो ऐसे सो गया है जैसे उसने पॉपीज़ जो है वो सूंघ ली हो। पॉपीज़ का मतलब क्या है, यानी अफीम के जैसे, अफीम के पौधे होते हैं, उनकी फ्रेगरेंस को सूंघने से ही मतलब एकदम मदहोशी सी आ जाती है, नींद सी आ जाती है। तो कह रहे कि ऐसा लग रहा है कि वो किसान जो है आधी अपनी फसल को काट चुका है और आधी अभी बाकी है, लेकिन वो नींद से थक कर सो गया। ऐसा लग रहा है जैसे उसने पॉपीज़ को सूंघ लिया। फ्यूम यानी परफ्यूम, ओके, उसकी हवा कह सकते हैं आप, परफ्यूम को मतलब स्मेल कह सकते हैं। देखिए इसकी पोइटिक डिवाइस पर्सोनिफिकेशन है यहाँ, क्योंकि ऑटम को फिर से पर्सोनिफाई किया गया। देखिए पर्सोनिफिकेशन तो आपने लिखना ही लिखना है, आपने नोटिस किया होगा अभी तक हर एक लाइन के अंदर पर्सोनिफिकेशन एंड इमेजरी जो है वो आ ही रही है, इसे तो हम बार बार रिपीट ही नहीं करेंगे, है ना, ये तो आपने लिखना ही लिखना है। और पर्सोनिफाई किसे किया है, ऑटम को। सेकंड स्टेंजा में तो पर्सोनिफिकेशन है, ठीक है, सेकंड स्टेंजा की कोई भी लाइन आ जाए आपको पर्सोनिफिकेशन लिखना है।
Ode to autumn में से कोई सी भी लाइन आ जाए, इमेजरी लिखना ही लिखना है, एलिट्रेशन आपको निकालना आता ही है, ठीक है, और साथ में मेटाफर का ध्यान रखना है आपको। कैसे, देखिए मेटाफर है फ्यूम ऑफ पॉपीज। ये कैसे मेटाफर है, क्योंकि यहाँ पे यूज़ किया है इसे ट्रैंक्विलिटी के लिए, यानी बिल्कुल आराम से शांति से वो सो रहा है, जैसे कि अफीम सूंघ कर इंसान सो जाता है, मतलब मदहोश होकर सो जाता है ना, जैसे जिसको कोई होश ही नहीं रहता है, जिसने अफीम सूंघ लिया होश ही नहीं रहा और एकदम मदहोश होकर सो गया, इस टाइप से वो सो रहा है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। While thy, thy it is an archaic word, hook, spare the next swath and all its winged flower and sometimes like a gleaner. अब यहाँ पे वो ग्लीनर के रूप में दिखेगा आपको। ग्लीनर कौन होते हैं? ग्लीनर होता है फसल को इकट्ठा करने वाला। Thou dost keep steady thy laden head across a brook, यानी एक इस तरीके का हुक जो कि इकट्ठा करने के काम आता है फसल को। हाँ, फसल काट ली, पड़ी हुई है खेत में, इकट्ठा करने के काम आता है, ऐसे हुक टाइप में कुछ बना हुआ होता है, उससे इकट्ठा करते रहते हैं। वो क्या करते हैं, मतलब जैसे फसल को अलग करते रहेंगे ना, कुछ फ्लावर्स बीच में होंगे, कुछ लताएँ आपस में मिक्स हो जाएँगी, घास फूस इकट्ठे हो जाए, तो उनको ऐसे अलग अलग करने के काम आता है ये हुक। तो ग्लीनर के रूप में आपको देखा जा सकता है ऑटम। आप वहाँ पर कैसे हैं, ये काम कर रहे हैं, थक गए हैं, और थकने के बाद ऐसा लगता है कि जैसे आप एक नाले के पास, यानी जो खेत के बीच में से कोई बारीक सा कोई नाला बह रहा होता है उसको ब्रुक बोलते हैं, ठीक है। ब्रुक का मतलब था खेत के अंदर से कोई नाली नाला पानी देने के लिए नहीं बहा, बहा देते हैं, बना देते हैं नाला, उसको कहते हैं ब्रुक। ऐसा लगता है जैसे आप थक गए हैं और आपने अपना भारी सर जो है वो किसके किनारे रख लिया है, ब्रुक के किनारे रख लिया है, और आप वहाँ आराम करने लगे हैं। तो उस रूप में भी देखा जा सकता है ऑटम को। देखिए पोइटिक डिवाइस पर्सोनिफिकेशन, मैंने आपको कहा ना कि ऑटम को पर्सोनिफाई किया है, मेटाफर है क्योंकि हुक यहाँ यूज हुआ है, और हुक जो है ना वो पावर है ऑटम की हार्वेस्ट करने की, कि हार्वेस्टिंग का मौसम है ये। इमेजरी आपके सामने आएगी, सिमली आई है यहाँ पे, ये थोड़ा सा अलग है क्योंकि लाइक वर्ड यूज हुआ है और कंपेयर किया गया है ऑटम को ग्लीनर के साथ। ओके, सो जब एज और लाइक आ जाए और कंपैरिजन आ जाए तो वो सिमली होता है। क्लियर है हमारा? चलिए आगे चलते हैं। और by a cider press with patience look, और आप देखे जा सकते हो, यानी ऑटम को बोल रहा है ये बार बार, क्योंकि ऑटम को ही तो पर्सोनिफाई किया है ना, कि ऑटम तुम्हें एक साइडर प्रेसर के रूप में भी देखा जा सकता है, जो एकदम धैर्य के साथ देख रहा है। क्या देख रहा है? एक एक छोटी छोटी बूंद को घंटों खड़े होकर देख रहा है कि उसकी फसल जो है वो तैयार हो चुकी है और अब उसका क्या निकला है, रस निकल रहा है। यानी सेब, जैसे मान लो सेब की फसल हुई है, एप्पल की फसल हुई है, ठीक है, एप्पल इकट्ठे कर लिए और अब क्या हो रहा है, अब उन एप्पल का जो है वो रस निकाला जा रहा है, ठीक है। तो आपको उस रूप में भी देखा जा सकता है ऑटम।
देखिए पोइटिक डिवाइस पर्सोनिफिकेशन है, क्योंकि ऑटम को दोबारा से यहाँ पे एक एबिलिटी दिखाई है ऑटम की कि वो देख सकता है, वॉच कर सकता है। So here is personification, watchest लिखा है ना, देख सकता है, पेशेंस लुक दिया है, तो ये क्या है, पर्सोनिफिकेशन, मानवीकरण अलंकार। आगे चले देखिए, where are the songs of spring, यहाँ से आपका थर्ड स्टेंजा स्टार्ट होता है, स्टेंजा नंबर थ्री, थर्ड स्टेंजा स्टार्ट होता है। और थर्ड स्टेंजा के अंदर poet describes the various sounds of autumn. तरह तरह के साउंड जो है वो हमारे सामने आएँगे, ध्यान से देखने आपने ऑटम के अंदर कैसे कैसे साउंड आपको सुनाई देते हैं। Where are the song of spring a where are they, यहाँ पर ना एक्चुअली क्वेश्चन कर रहा है, अपने आप से ही कर रहा है कि स्प्रिंग का जो सीज़न होता है, ज़्यादातर जो राइटर होते हैं ना स्प्रिंग सीज़न के बारे में लिखते हैं ऐसा कि बहुत सुंदर मौसम है, बहुत प्यारे प्यारे गीत जो है वो सुनाई देते हैं, मौसम जो है वो बहुत अच्छा लगता है, इस टाइप का मतलब जब सॉन्ग की बात आती है ना तो स्प्रिंग सीज़न का ध्यान आता है। तो यहाँ ये कह रहा है कि वो स्प्रिंग वाले सॉन्ग कहाँ हैं, वेयर आर दे, कहाँ हैं। थिंक नॉट ऑफ दैम, उनके बारे में मत सोचो। क्यों, दाओ मीन्स योर, ऑटम को कह रहा है कि तुम्हारे अपना खुद का म्यूजिक है, तुम स्प्रिंग के बारे में मत सोचो। वाइल, एक बार देख लीजिए अपोस्ट्रोफ यहाँ पे यूज हुआ था जो कि हमने देखा यहाँ पे, देखिए दाओ है ना, ये अपोस्ट्रोफ यूज हुआ तो ये भी एक पोइटिक डिवाइस है, आप लिख सकते हैं। Okay, while, while bared clouds bloom the soft dying day, यहाँ पे अब आपको साउंड बार बार दिखाई देगा इस वाले थर्ड स्टेंजा के अंदर सारा साउंड का ही बात होगा कि while bared cloud, bared cloud का मतलब होता है इस टाइप से स्ट्रिप्स बनी हुई हो, इस तरह से, इस तरह से रेनबो वाला नहीं होता है, जैसे रेनबो होती है, है ना, तो जैसे ये आपका सरफेस है, ठीक है, और यहाँ ये सरफेस है, और इस तरह से आपको ऐसे ऐसे दिखाई देता हो ना, ऐसे बादलों में यू रेनबो टाइप का, ये क्या होता है, सरफेस से टच हो रहा होता है ना यहाँ से, इस तरीके से ये कह रहा है कि जो ये जो क्लाउड्स हैं ये कैसे लग रहे हैं, ऐसे लग रहे हैं जैसे इनके अंदर स्ट्रिप बनी हुई है, है ना, बहुत सारे कलर्स हैं, सॉफ्ट डाइंग डे, ऐसा लग रहा है दिन जो है धीरे धीरे ढल रहा है। And touch the stubble plain, और नीचे ज़मीन को छू रही हैं ये, ये जो स्ट्रिप्स जो दिखाई दे रही हैं प्लेन को छू रही हैं, किसके साथ, रोजी ह्यू, ह्यू यानी कलर, रोजी यानी मतलब रोज़ के से कलर, पिंक पिंक सा थोड़ा सा समझिए आप, यानी जब सन जो है सेट होना स्टार्ट होता है तो उस समय एकदम पिंकिश पिंकिश सा कलर हो जाता है उसका, ह्यू होता है कलर, पिंकिश यानी रोज जैसा सा कलर हो जाता है, तो उस तरीके के बादल दिखाई देते हैं। और इसके अंदर क्या होता है, then in a wailful wailful choir the small gnats mourn. Small gnats means छोटे छोटे जैसे ऐसे इस तरीके के जो जीव होते हैं ना, उनकी आवाज़ें सुनाई देने लगती है। जैसे ही ऐसा मौसम दिखता है ना कि जैसे सूरज जो है धीरे धीरे अस्त होना स्टार्ट होता है, तो इस टाइप का सा जो है आपको साउंड सुनाई देने लगता है।
Among the river swallow borne aloft on sinking as the light wind lives और डाई। और ये जो आपको है ना, ये जैसे भी जीव है ना, ये इस तरह से दिखाई देंगे जैसे नदी के साथ साथ उदय हो रहे हैं और अस्त हो रहे हैं। इसका मतलब नदी के साथ जिंदा हो रहे हैं और मर रहे हैं, क्योंकि नदी की लहरों के अंदर ये पैदा होते हैं और जैसे लहरें उठती हैं तो लग रहा है ये जी रहे हैं, और जैसे ही नीचे गिरती हैं लहरें वैसे लगता है कि ये मर रहे हैं। यानी बहुत सारे जीव जानवर जो हैं उनकी आवाज़ सुनाई देने लगती है। छोटे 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 मतलब कीट कह सकते हैं आप, छोटे छोटे से कीट, उनकी आवाज़ आपको सुनाई देगी। और कैसी मोर्न करती हुई, यानी वो उदास है, बहुत ज़्यादा उदास है, उदासी वाली उनकी आवाज़ आ रही है। देखिए यहाँ पे पर्सोनिफिकेशन है, क्योंकि clouds are personified as blooming, है ना, ह्यूमन लाइक क्वालिटी दिखा दी ना कि ब्लूमिंग कर रहे हैं। मेटाफर है क्योंकि वेलफुल कॉयर, यहाँ मेटाफर कंपेयर किया गया है नर्ट्स के जो साउंड है उनको मूर्नफुल कॉयर के साथ। कॉयर मतलब होता है ग्रुप ऑफ सिंगर्स, जो गाना गाने वाले जो होते हैं ना गायक, उनका ग्रुप होता है उसको कहते हैं। तो उनको कंपेयर किया गया है नर्ट्स के साथ में। यहाँ जी साइलेंट रहेगा, नर्ट्स बोलते हैं इनको। तो हियर इज मेटाफर। इमेजरी तो आपके सामने आई गई है क्योंकि रिवर स्वेलोज, बोर्न अलॉफ्ट, ये जो चीज़ें आ रही है, शिंकिंग यानी ये जो है डूबते हैं कभी बाहर निकलते हैं, ये सब चीज़ें आ रही है, तो ये आपके सामने इमेजिनेशन लेकर आती है। आगे चलते हैं, देखिए किस किस तरीके के साउंड आपको सुनने को मिलेंगे। And full grown lambs loud bleat from hilly. Bleat का मतलब होता है मिमियाना, यानी ये जो आ, बोलते हैं ना, आ, आ, क्या कहते हैं इनको, लैम्प्स है ना, इनको कहते हैं, इनके बोलने को बोलते हैं ब्लीट यानी मिमियाना। ये हिली बॉर्न यानी जो हिली जो बाउंड्रीज हैं वहाँ पर आपको मिमियाते हुए सुनाई देंगे ऑटम के अंदर। Hedge crickets sing and now with treble soft. उससे पहले poetic device, here is alliteration, आपको मेंशन नहीं किया क्योंकि एलिट्रेशन जो है वो तो आप बहुत ध्यान से अपने आप ही निकाल लेते हैं। आगे चलते हैं अपन। Hedge crickets sing and now with treble soft the red breast whistles from a garden croft. देखिए ये इस तरीके के से जो जीव होते हैं, क्रिकेट्स जो होते हैं, यानी ये आपको हैजेस के अंदर आवाज़ करते हुए सुनाई, और ये कुछ इस तरीके का सा साउंड करते हैं। देखिए कुछ फ्रॉम अ गार्डन क्रॉफ्ट, यानी कुछ इस तरह से साउंड करते हुए सुनाई देंगे। The red breast whistles from a garden croft. Okay, इसकी पोइटिक देख लीजिए एक बार। Imagery, the line uses strong imagery of hedge cricket, treble soft, red breast. ये पक्षी हैं, है ना, कीट हैं जो उस समय पे ऑटम के अंदर स्पेशली एक अलग ही तरीके का साउंड जो है वो क्रिएट करते हैं। तो इसका जो साउंड की बात जब हो रही है ना तो हमारे सामने इमेजिनेशन आ रही है, हाँ इमेजिनेशन निकल कर आ रही है कि किस किस तरीके की आवाज़ जो है वो सुनाई पड़ती है। उसके बाद नेक्स्ट लाइन है हमारी, And and gathering swallow twitter in the skies, और पक्षी जो है उनकी आवाज़ आपको सुनाई देगी, चहचहाने की आवाज़ है वो सुनाई पड़ेगी। तो ये जो है साउंड, ये आपको कहाँ पर दिखाई देगा? आसमान में दिखाई देगा, और ऐसा लगेगा कि आसमान के अंदर इनकी आवाज़ जो है वो निगल ली गई है, यानी आसमान ने पूरी की पूरी आवाज़ जो है वो अपने अंदर समाहित कर ली है। ट्विटर करना यानी साउंड करना, स्काई यानी आसमान, स्वेलो यानी निगल लेना, यानी ये ग्रुप बनाकर ऐसे आवाज़ करते हैं और ऐसा लगता है जैसे आसमान जो है इनकी आवाज़ को निगल गया हो। ठीक है, इसमें पोइटिक डिवाइस देखिए, वही इमेजरी हमारे सामने आती है कि गैदरिंग स्वेलो, यानी ये इमेजिनेशन हमारे सामने लेकर आती है, इस तरीके से पक्षी जो है इकट्ठे हो जाते हैं, ट्विटर यानी चहचहाते हैं, to create a visual and auditory picture of the swallows in the sky. Okay, तो ये यहाँ तक हमारी पोएम थी। अब पोएम के बारे में थोड़ा सा जान लें हम, क्योंकि पोएम जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले जानते हैं कि किसने लिखा है इन्हें। john keats ने लिखा है। john keats का लाइफ स्पेन 1795 से 1821 के बीच का है। ये इंग्लिश रोमांटिक पोइट है, यानी रोमांटिक इरा से बिलोंग करते हैं। He was one of the main figure of the second generation of romantic period. Romantic poets की जो सेकेंड जनरेशन है उससे बिलोंग करते हैं ये, along with Lord Byron, P B Shelley, मतलब उनके साथ के हैं ये, उनके समकालीन हैं। फॉर्म देखिए क्या है पोएम की, ये एक ओड है, है ना, लिरिकल स्टेंजा है। इसके अंदर तीन स्टेंजाज हैं, तीन स्टेंजाज की अपनी एक स्पेसिफिक राइम स्कीम है, मतलब एक अलग है और बाकी दो और तीन जो स्टेंजा है उसकी सेम है। थीम क्या है? सेंट्रल थीम पोएम का है वो है नेचर की ब्यूटी और ट्रांजिशन ऑफ लाइफ, है ना, ट्रांजिशंस है लाइफ का। मैसेज क्या है? सेंट्रल मैसेज कि ऑटम जो है ना, ऑटम की भी अपनी एक अलग ब्यूटी होती है। हाँ, ये हमें बताती है कि किस तरीके से जो है लाइफ साइकिल जो है वो चेंज होती है, कैसे लाइफ डेथ की तरफ जाती है, यानी ज़िंदगी जो है शुरू हुई है। जैसे, अ, पत्ते जो है पेड़ पर आए हैं तो वो गिरे हैं, लेकिन अगर वो गिरे हैं तो नए भी आएँगे। तो ये एक तरह से क्या है, साइकिल है, लाइफ साइकिल। ओके, तो ये मैसेज हमारे सामने आता है। अब यहाँ है राइम स्कीम, और राइम स्कीम आप खुद मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएँगे कि कैसे निकालते हैं और इसकी राइम स्कीम क्या है। Yes, specially stanza number 1 and 3 की, क्योंकि सेकंड की और 3 की सेम ही है, तो आप स्टेंजा नंबर फर्स्ट एंड थर्ड का राइम स्कीम मुझे कमेंट करके बताएँगे। ये था आपका वीडियो। अगर आपको पसंद आया टॉपिक तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Thanks for watching.